Hello friends, welcome to daily analysis of USDINR. दोस्तों आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे WhatsApp Channel का लिंक दिया हुआ है, आप लोग लिंक क्लिक करके व्हाट्सएप ज्वाइन कीजिएगा। मार्केट आवर्स पे USDINR के रिगार्डिंग अपडेट्स व्हाट्सएप पे मिलता रहेगा। और दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे free demat account का लिंक दिया हुआ है, तब जो है आप लोग हमारे VIP group का हिस्सा बन सकते हैं। दोस्तों फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में क्या-क्या हुआ और थर्सडे के एनालिसिस में हम लोगों ने क्या बोला था, एक बार देख लेते हैं। दोस्तों फ्राइडे का ट्रेडिंग सेशन इंडियन टाइम के अनुसार USDINR open हुआ 83.31 के पास और दोस्तों 11 AM तक मार्केट एक ही रेंज के अंदर घूमता रहा और उसके बाद मार्केट में सडन फॉल आया 83.21 के पास, प्राइस ने सपोर्ट लिया। दोस्तों थर्सडे के डेली एनालिसिस के वीडियो में हम लोगों ने क्लियरली बोला था अगर स्पॉट मार्केट 83.21 का सपोर्ट ब्रेक कर देता है तब जो है स्ट्रॉन्ग डाउनफॉल दिख सकता है। थर्सडे के डेली एनालिसिस के वीडियो में हम लोगों ने क्लियरली बोला था अगर स्पॉट मार्केट 83.21 के नीचे जाता है तब जो है हम लोग सेल कर सकते हैं और 83 के लिए टारगेट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप लोगों ने थर्सडे का डेली एनालिसिस का वीडियो नहीं देखा है तब जो है एक बार देख लीजिएगा। उसी हिसाब से हम लोगों ने फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में दो ट्रेड लिया। दोस्तों जब स्पॉट मार्केट 83.18 के नीचे आया तब जो है हम लोगों ने फ्यूचर में एक ट्रेड लिया और डाउनसाइड 83 के लेवल तक टारगेट किया और उसी हिसाब से फ्यूचर ट्रेडिंग में हम लोगों को 18 पैसा प्रॉफिट मिला। दोस्तों 18 पैसा हो जाता है USDINR के लिए 9% प्रॉफिट ऑन कैपिटल डिप्लॉयड। जब स्पॉट मार्केट ने 83.21 और 83.21 का रेंज ब्रेक किया तब जो है हम लोगों ने 83 का पुट बाय किया और उसी हिसाब से ऑप्शन बाइंग से हम लोगों को बहुत ही अच्छा प्रॉफिट फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में मिला। दोस्तों अभी हम लोग कल के लिए ट्रेड प्लान कर लेते हैं और उसके लिए चले जाते हैं वन आवर के चार्ट पे। तो वन आवर के चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं 83 USDINR के लिए सपोर्ट बन गया है। और दोस्तों fed के चेयरमैन के डोविश कमेंट्री के बाद जो है USDINR का आउटलुक सेल ऑन राइस का हो गया है। सबसे दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए 83.05 बनने वाला है रेजिस्टेंस 1.05 के ऊपर 83.10 बनने वाला है रेजिस्टेंस 2, 83.10 के ऊपर 83.15 बनने वाला है रेजिस्टेंस 3, 3.15 के ऊपर 83.18 बनने वाला है रेजिस्टेंस 4, 18 के ऊपर 83.21 बनने वाला है नेक्स्ट रेजिस्टेंस।
83.21 के ऊपर 83.25 बनने वाला है नेक्स्ट रेजिस्टेंस। 83.25 के ऊपर 83.31 बनने वाला है नेक्स्ट रेजिस्टेंस। 31 के ऊपर 83.34 बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। 83.34 के ऊपर 83.37 और 83.40 USDINR के लिए फाइनल रेजिस्टेंस कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए बनने वाला है। दोस्तों उसी हिसाब से कल के ट्रेडिंग सेशन में जब भी प्राइस रेजिस्टेंस के पास आता है तब जो है हम लोग टू पैसे का स्टॉप लॉस लगा के डाउन साइड के लिए टारगेट कर सकते हैं। तो कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर स्पॉट मार्केट 83 और 83.05 का रेंज ब्रेक कर देता है तब जो है हम लोग 82.75 का पुट बाय कर सकते हैं और अपने रिस्क रिवार्ड रेशियो के हिसाब से प्लानिंग करके कल के ही ट्रेडिंग सेशन में एग्जिट कर सकते हैं। और दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर 83 का सपोर्ट ब्रेक हो जाता है तब जो है 82.96 बनने वाला है नेक्स्ट सपोर्ट। 82.96 के नीचे 82.92 बनने वाला है नेक्स्ट सपोर्ट। 2.96 के नीचे 82.92 बनने वाला है नेक्स्ट सपोर्ट। 82.92 के नीचे 82.87 बनने वाला है नेक्स्ट सपोर्ट। 87 के नीचे 82.80 बनने वाला है नेक्स्ट सपोर्ट। 80 के नीचे 82.72 बनने वाला है नेक्स्ट सपोर्ट। 82.72 के नीचे 82.65 बनने वाला है नेक्स्ट सपोर्ट। 2.65 के नीचे 82.60 कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए फाइनल सपोर्ट बनने वाला है। दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए 82.92 बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनने वाला है। कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर 82.92 का सपोर्ट ब्रेक हो जाता है तब जो है स्ट्रॉन्ग डाउनफॉल दिख सकता है। कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर स्पॉट मार्केट 83 के ऊपर सस्टेन करता है तब जो है हम लोग 83.25 का कॉल बाय कर सकते हैं और अपने रिस्क रिवार्ड रेशियो के हिसाब से प्लानिंग करके कल के ही ट्रेडिंग सेशन में एग्जिट कर सकते हैं। ट्रेडिंग सेशन में वॉलेटिलिटी हाई रहने वाला है और उसी हिसाब से स्टॉप लॉस के साथ और प्रॉपर मनी मैनेजमेंट के साथ ट्रेड प्लान करना सेफ रहने वाला है। तो ये रहा कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए USDINR का कंप्लीट एनालिसिस। आशा करता हूँ आज का एनालिसिस आप लोग को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अगर पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। Thanks for watching the video.